नमस्कार पस्ट इंडिया के खासकार कम दिल्ली चलो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ विजयत्रवेदी अब सभी का बहुत-बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, तैंक्यू कि आपने लोगतंत्र के इस महा पर्व में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और हिंदोस्तान की मजबूती के लिए अपना फर्ज निभाया पस्ट इंडिया पर आज सवीर से हमारा मेगा कवरेज चल रहा है पसकार कम में हम राजनितिक नुमाइंदों के साथ जानने की कोशिश करेंगे कि वो इस वोटिंग के क्या माइने देखते हैं वैसे पिछले 15 दिनों में हमने दिल्ली चलो के करकम में धाई हजार किलो मेटर कर सफरताय करके राजनितिक मूड मिजास को घपने की कोशिश की और जंता को ना केवल राजनितिक नुमाइंदों से रूब-्रू कराया बलकि नेताओं से हिसाब किताब बूच में का मौका भी दिया कि उन्होंने फिचले 5 साल में क्या किया और अग gayz के साथ अपने नेताओं से राजी सरकार में मंत्री और वीजे पी के वरिशनेता अरून कांगरेश के वरिशनेता राजी वरूरा साहब, सीपी अमको वरिशनेता भवर सिंग शेखावत सहब और अरक्षनवास कमल टांग शाहब और बेहत खूबसूरत आवाज गिमालकिन सिंगर सुप्रिया आप सब का बहुत बहुत स्वागत हैं अरुन जी आज जो वोटिंग हुई है जिस तरह से बहुत बढ़ चड़ कर सब लोगों ने हिस्सा लिया है क्या माईने आप इसको देखते हैं मुझे लगता है कि लगबग अभी तक का जो आकड़ा कहता है वो कोई 63 परसेंट के आसपास वोटिंग बताता है और मुझे लगता है यह और बढ़ेगा दो परसेंट कितना आठ शाड़े आठ तक जब फैनल फिकर आएगा और पिछली बार का 2009 का जो पोल था वो और तालीस पॉइंट सब्टिंग 48.59 परसेंट या कुछ हैसरा होगा उससे लगबर लगबग कोई 17% के आसपास वोटिंग परसेंटेज यह बड़ा है वैसे तो यह विदानसवा के चुनाव से देखें तो लगबग कोई हम कह सकते हैं कोई 78% कम होगा लेकिन विदान पिछले चुना पर जो नया मद्दा ताया उसमें मद्दान के प्रती बहुत रुजान था उसके लिए सब राजनितिक दोलों ने प्रयास किये चुनावाईव की तरफ से भी बहुत अच्छे प्रयास हुए आप सब मीडिया चैनल के माद्यम से भी जागरन का एक बड़ा अभ्यान चलाया या पर दुनिया का कोई भी देश आकर के इस देश में कुछ भी करके चला जाए और हम उसकी प्रतिक्रिया तक ना देना इस तरह की स्थित्य होगी उसके कारन भी काम मद्दाता हुए इस पर चर्चा करेंगे देखते हैं हमारे जो मुख्य निरवाचन अधिकारी आशूक इस तरहों पर चल रहे हैं जहां तक मॉडल कोड़ अप कंड़क्ट आचार सहीता का प्रश्न है आचार सहीता से समंदित वाल राइटिंग, पेंटिंग, बैनर, पोस्टर हटाना आधि के कारिये जो किये जाते हैं उनकी संख्याई स्पेज के लिए 17,280 ऐसे मामलों में करवाई की गए कुल F.I.R. दर्ज हुई 18 और 18 F.I.R. दर्ज हुई कुल 93 प्रकरण दर्ज किये गए अब मैं आता हूँ आज के मद्दान की ओग, जो कि आज का मुख्या विशह है आज राजस्तान में 7 बजे प्रात्यकाल से सायंकाल 6 बजे तक मद्दान का समय निर्दारी था और समय पर मद्दान सभी जगों पे प्रारम कराया गया पूरे दिन मद्दान की इस्तिती पर नियंत्रण नजर हमारे सभी अधिकारी गड़ जो यहां मजूद हैं इन सभोंने रखी हुई थी और नियंत्रण कक्ष वगरे लगातार कारे रख कर रहे थे पुलीस के भी नियंत्रण कक्ष और कंट्रोल रूम सब जगें कारे रख थे कहीं से भी किसी भी प्रकार की अपरिय घटना की कोई भी सुचना नहीं नहीं कोई वार्दाग नहीं हुई किसी भी प्रकार के कोई भाय लोने या गोली चलने या लाठी चलने जैसी घटनाएं नहीं मद्दान का जो प्रतिशत रहा है जोसे आप जानने में बहुत पत्सुख होंगे वो हमारे यहां 3.25 प्रतिशत का आंकड़ा आया है इन 20 मिर्वाचन ख्षेत्रों यह पिछले 2009 के लोगसवा चुनाओं में इनी ख्षेत्रों से जो मद्दान हुआ था उसमें 48.09 प्रतिशत याने लगवग 48 मान ले उससे 15 प्रतिशत से अधिक की इंक्रीज इसमें आ रही है राजस्तान में किसी भी पिछले लोगसवा चुनाओं को अगर हम देखें तो हाइस्ट मद्दान 1996 में हुआ था जिसमें 98 में 98 में हुआ था उसमें 65 प्रसेंट मद्दान हुआ तो यह उससे भी ज्यादा मद्दान इंजित कर रहा है यह आकड़े अभी टेंटेटिव हैं और इनने कुछ परिवर्तर सम्मग है क्योंकि अभी उड़े आकड़े हमारे पास राजीव जी हम सीओ अशोग जैन साब को सुन रहे थे 15 परसेंट का इदाफ़ा इस बार हुआ है पिछले भार के लोग सबार चुनावा की मकाबले में देखें 48 की बज़ा 63 परसेंट हुआ है तो इसका क्या माइन है केंडर सरकार से पिछले चार महीनों से भी ज्यादा न नाराज़गी के बात नहीं है यह देश का लोगतंत्र मजबूत हो रहा है मैचूर हो रहा है और आगे आने वाले सभी चुनावों में 7% से उपर मद्दाम हो गई होगा हम तो सोचते हैं कि मद्दाम 25-90% तक पहुंचे तब लगे कि इस देश के अंदर ज्यादा से गढ़ते रहे और उसके बाद सरकार के काम के उपर प्रतिनतिक काम के उपर प्रतिन चीन लगाते रहे तो वह उचित नहीं है जाजाद लोगों जाना चाहिए उस बहुत बड़ा रूल मिगया का समाचर पत्रों का और सभी रानितिक देश्वों का है जिसके विसे मद्दा हुआ था तो लग भग उसके बराबर सब्सक्राइब से उपर मद्दान होगा उस आशा के से मेव लगता है इसका पॉलिटिकल मैसेज क्या है पॉलिटिकल मैसेज निगालना अभी बहुत जल्दी है हमेशा इसका आज तक कोई मेखास फॉर्मूला बननी पाया कि मद्दान ज लेकिन राजस्तान में 98 में 60% मद्दान हुआ था तब शयाद अरुण जी की पार्टी की सरकार बनी थी अब 63% हो गया तो चांस की बात है चीकर श्यासक पर से मद्दान होता है तब बहुत किसकी बागी से रखते हैं आप किस तरह से देखते हैं एक तो यह अच्छी बात ह सबसे बड़ी अच्छी बात है और हमारे सब के लिए मतलब सुफशंकेत है कि जनता आगे बढ़ रही है और अपनी वोटिंग का अधिकार जो है उसका इस्तिमाल कर रही है और यह सबसे अच्छा सुफशंतिक है क्योंकि इससे लगता है कि लोग अब राजनिती में इंट ग्रुप में बात होती थी यूद के साथ बात होती थी अरे वोट डालना अरे रहने दो हम तो वोट वोट राजनिती में पढ़ते ही नहीं दाले ही नहीं तो यह जो वोटिंग परसेंटेज बढ़ रहा है वर्निंग सिगनल तो नहीं है जनता जो पात साल तक पीडित रहती है राजनेताओं से उसके बाद एक इदीन आता है उसके लिए मोका जिसमें वो अपना कुछ कर सके और तो जनता के आद में कुछ है नहीं इसके अलावा तो आज जनता ने कुछ अपना वोटिंग किया लेकिन जितना होना चाहिए था रस्तों में उत्ता हुआ नहीं है जिस तरह से जो लहर बताई जा रही है साब मोधी जी की बहुत बड़ी लेका लोग सारे पॉलिंग स्टेशन पर ऐसा कोई रस्त दिखा नहीं है एक एवरेज वोटिंग का यह जी कहेंगे आप सोला तारिक को यह भी मान जाएंगे सोला जो हावा यह बना रहे हैं खाली मीडिया की हावा है उससे कोई नहीं है क्योंकि अभी जनता के जो तकलिफे उस पर कोई नहीं बोल रहा है जनता के वास्तिक मुद्धे जो है वह चर्चाओं में भी नहीं आरे ना राजनेता बोल रहा है जिवल मुझे ऐसा लगता है कि एक बात तुम्हें कहना चाहूंगा कि हमें खुले दिल से राजनिती अपनी जगह है सब पार्टियां करें लेकिन जो वोटिंग परसेंट बढ़ा है उसको एक्सेप्ट करते हो उसको अबने का खार्ण है कि हमारे 10% से जादा युवाव वोटर इनम और मुझे लगा आज जब मैं वोटिंग करने के लिए गई तो बहुत बड़ी तादा में मैंने महिलाओं को और यंग जेनरेशन को देखा जी हमरे सथ कॉंग्रेस के वरिष नेता और सांसद अश्कली टाक साब भी जोड़ गए है अश्कली जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है जी इस तरह से आज वोटिंग हुई है 63% वोटिंग हुई है जी अश्कली जी आपको आवाद आ रही है पंद्रा परसेंट वोटिंग बढ़ी है पिछले चुनाव के मुकाबले में इससे आप निराश है या खुश है अच्छी वोटिंग अच्छा प्रणाम देती है लोग तो अंत्र की परिपक्ता देती है लेकिन कॉंग्रेस के लिए शुप संकेत हैं क्या मुझे लग रहा है विद्धान सभा में जितने लोग नाराज थे उनकी नाराज के लिए नहीं विद्धान सभा में जितनी नाराज़्गी थी केंदर सरकार के खिलाफ वो बहुत बढ़ गई है नहीं ऐसा कुछ नहीं है आपकी आवाज थोड़ी थोड़ा ठीक करो जी अलो जी आप अपनी बात कहिए ठीक करो जी अश्कले जी मैं यह जानना चाह रहा हूं कि कॉंग्रेस के लिए शुप संकेत है क्या पोलिंग परसेंटेज बढ़ना यह लोगतंतर के लिए सुप संकेत है किशी पार्टी विशेश के लिए क्या इसकी व्यक्या करी जाती है वो अलग सवाल है आप किस तरह से देख रहे हैं आप तो बहुत अनुभवी राजनेता हैं और बड़े लंबे समय से कॉंग्रेस के साथ जुड़े रहे हैं कॉंग्रेस के पॉलिंटिकल एनालिस्ट है देखता हूं कि लोगतंतर में अच्छे मद्दान का होना हमारे लिए और परतिपक्ष के लिए और लोगतंतर के लिए अच्छा संकेत मानता हूं जिसे आप कह रहे हैं और जितना मैं आपको समझता हूँ उसका मतलब यहाँए कि आप यह नहीं समझ रहें कि लिए बहुत अच्छा साइन है अब यह मैं क्या सब्सक्राइब यहगर यह आप मेरी समझ से भी जादा मेरे झाद तो इसके टाक जैसे गंभीर और एनलिस्ट लीडर से मैं इस बारे में अभी इस बात की कहने की स्थिति में नहीं हो सकता क्योंकि अभी हमारे अभी हमारे कंडिडेटों से बात की जानी है और कंडिडेटों का फीडवेक लेने के बाद जी हम इस कहने की स्थिति में होगे एक महीना है हमारे पास जी एक महीना है एक महीने में यही बाते होगी कि कौन सी assembly segment पर कौन सी आठो assembly segment पर और कौन सी लोग सुभाज जीट पर आप कौन कौन से हने doubles agent में इस की व्याक अभी करना अभी करना उचित में होगा चली हमारे साथ अरुन चतुरवडी जी हैं आपके मित्र भी आपके सात्त्री हैं अरुन जी आप व्याक्या कर सकते हैं कि एक बात तरह है कि हम मैं किवल अपना अनुमान लगा सकते हैं जो आज मैं दिनबर के घुमाओं गोल्डिंबूस के उपर जन्ता के मूट को देखते हुए एक अनुमान की बात मैं कह सकता हूँ निश्चित रूप से यह सोले तारीक को जब में प्रेटी होंगे मत गड़ना ह होगी उसके बाद लेकर सामने आएगा लेकिन मैंने जो पहले आपको द्यान करने का प्रयास किया कि दस तारीका जिस प्रकार का शासन रहा है उस शासन के खिलाफ एक जनाक्रोश था और विशेश उत्से युवावर्ग में अपने भविश्च के प्रतियों देश के प्रत सभरतेस्ता की बात करें हम तो पहले कहते ही थे और जनता भी इसको देखती थी की एक बहुत ही कमस्तूर प्रधान मंतरी बैटा प्रश्टाचार का नंगा नाच नहीं हुआ लेकिन इन पांस दस सालों मर विशेश यूप से यूपीय टू के समय जिस प्रकार से ब्रश्टाचार और देश में लूट मची है उसका आजादी के बाद का कोई उधार देखने मिनीए अश्कली जी का कहना है मुझे ब्रेक पर कि कमजोर कमजोर और ताकतवार किस दिरूप में लिया जा सकता है जी प्राइम ने यूगिलर डील के मामले में अपनी सरकार कर अपनी सरकार पर दाव पे लगा कर जिस परकार से निरने लिये हैं हलो जी जी आपके आवाज पर जी आप बोली है मेरी आवाज के साथ में बहुंकि आवाजें आ रही हैं? जी मैं कहने किस्तितीमे हूँ लेकिन बड़ा मुस्किल है मेरे को क्य करणा आपको लग रहा है कि प्रदान मंत्री एक कमजोर प्रदान मंत्री थै? मैं इस बात को नहीं मानता और उनकी द्रश्टिश्य हो सकता है कि देश का परदारमंतरी कमजोर हो और देश का परदारमंतरी का मापदन क्या हो जी चलिए इस पर चर्चा जारी रखेंगी उनको लगता हो सकता है जी ठीक है चर्चा जारी रखेंगे हमारा खास पैनल हमारे साथ बना हुआ है दिल्ली चलो के इस खास करकम में हम चर्चा कर रहे हैं आज की वोटिंग की और उसके नतीजे क्या हो सकते हैं इन संभावनाओं को भी हम तलाशने की कोशिश करेंगे सोला तारिक तक आप क्यों इंतिजार करते हैं अभी हमारा पैनल जो है आपको नतीजे बता देगा हमारे साथ बने रही है दिल्ली चलो के इस खास करकम में आपका बहुत बहुत स्वागत हैं हम मना रहे हैं लोक तंतर के महापर्व का जश्न तो जसन के लिए हमारे साथ हैं एक बहुत खूब सूरत आवाज के सिंगर सुप्रिया जी सुप्रिया जी आपके साथ करते हैं फिर राजनीती के बाद तो होती रही बिल्कुल आज का दिन राजस्थान में मदान का दिन रहा तो मैं राजस्थान के मिट्टी से ही जुड़ा हुआ राजस्थान की महिमा को बखान करता हुए गीत गाऊंगी आतो सुर्गाने सर्मावे यी परदे वरमणने आवे यी रोज सनर नारी गावे धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी आतो सुर्गाने सर्मावे इपर देवर मणने आवे इरो जसनर नारी गावे धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी ओ सुरज कड़कड़ने चमकावे चंदो इमरत रसवर सावे तारा निछ रावल कर जावे धर्ती धोरारी काड़ा बादलिया गहरावे बिर्खागू घर्यागम कावे बिजड़्यी डड़ती ओड़ा खावे धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी धर्ती धोरारी बहुत खूब बहुत कुब जी अश्कली जी जिस बात का जवाब नहीं दे रहे क्या आप देना चाहेंगे क्योंके आप बहुत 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 तरीके से समझते में एक मजबुट अद्ध्यक्ष मनमोण सिंग जी पहली यूपी की सरकार वनी विजय जी तब भी प्रि पूरे करे हूँ जिसके समय में उनीसों से तैलिस के बाद से लेके दो अजार्ट तेरा तक के बीश में सबसे ज्यादा विकास की दर एकोनोमी की किसी देश की पहुंची हो और उसके बाद में चाहें किसानों के रिंड माफ करने की बात आई हो चाहें फूक सिक्यूर की बिल्ट की बात आई हो इन सब चीजों की थोड़ी सी जान करी मैं थोड़ा से क्लारिफिलिशन है यह सारी चीज की क्रेडिट आप मनमौन की नेता होने के नाते हैं मनमौन सिक पदार मंत्री थे उनको श्क्रेय है उनका कारेकाल इतियास में चांदार तरीके से लिखा जाएगा और एक मजबूत पदार इन नतीजों की इन चुनाव नतीजों की जिम्मेदारी या सहरा जो है वो सोनिया गांधी जी के सिर पर है य किसको बंदेगा उपलब दिया हुई है नेत्रत को नहीं नेत्रत तो सामय नेत्रत है यह मोधी और बीजेपी की तरह मामला नहीं है एक वैक्तिक वोट बाग जा रहे हैं जा पर आईगिलोग जी की बात नहीं हो रही हो मेरे को कई पास सोचने को पढ़ता है कि कल को को मोध तो क्या पूरी बीजेपी उसको अपने उपर लेगी या उसको अलग कर देगी आज की तारिक में वोग मांगते हैं तो कहते हैं मोधी की सरकार लाओ मोधी को वोग दो और कल को कुछ यह तैया हो गया तो यह भी शक्राइब कर देना चाहिए कि बाद में भी वो उसी तरीके से मोधी पीजेपी को ग्रेंड करेंगे मैं तो राजी जी को बोचने चाहिए कि मुझे पहली चीज़ तो क्या जब जब किसी देश में कहीं पे भी कॉंग्रेस पार्टी जीती है तो आप कहते हो सोनिया जी के नितरत के पर मौर लगी राहूल गांदी की इस्तुती करते करते हैं अपन तकते नहीं है और आज अपन जब खारने की बात आएगी तो अपन किसी ने किसी को बली का पकरा बनाएंगे तो किसको बनाएंगे ये तो सोले तारीक को अपन सब देखेंगे इसी कमजोर परदान मंतरी को हमने देखा जो लोकपाल बिल लोकसाओं में आया तो आपके वोही शहजादे वोही लोक युवा निता आपके लोकसाओं में बिल को फाल के चले गए उसमें देश के परदान मंतरी का मजाग BGP नहीं उडा रही थी को और वंपंती दल नहीं उडा रहे थे खुना और और निता को सुनकर के परिश चलती के बिल कि म कैई करять करके P avoiding करने के लिए. आपके पार्टी का एक नारा है जो मैं हमेशा चर्चा में होती रहते हैं आप भी जिसका सब्सक्राइब के लिए अपने खुद के छोड़कर के और पार्टी चुनाव हार जाएगी इसलिए आप ये जिम्मेदारी ये सहरा सोनिया गांधी को बांधने के लिए तैयार नी है इन चुनाव नतीजों को क्या आप तैयार है लोगतंत्र में विवेस्ता होती है हार हार होती है जीत जीत होती है और इस हार के और जीत के यस और अप यस दोनों के बीच में जी नेता को शुकार करना पड़ता है जी और नेता ने शुकार किया है लेकिन ये बारतिय जन्ता पर्टी के लोग जुमें जुमें जिनको आर दिन हुए है जी अभी इस बात की व्याक्या करने वाले कोंड होते हैं के कांग्रेस हार रही है और बीजबी जीत रही है एंडिये जीत रहा है और यूपिया हार रहा है अभी तो देश के आदे चुनाव हुए है मेरे भाई जी लेकिन सवाल हम तो अभी ये पूछ रहे हैं कि ये आधे चुनाव का क्रेडिट जो है क्रेडिट आप किसको देना चाहेंगे सोला मई को सोला मै को किस बात का हर राज्य के अलग दश्ठी कोन होते हैं अलग दश्टी कोन हो गए और उस दश्ची का समगर रूप से इसकी व्यक्चा की जाएगी और उस कौन से राज्यमें कांग्डेस प्लस करती है कौन से राजे में माइनस करती है और यह पार्टी बारतिय दंता पार्टी या एंडिये आदे हिंदुस्तान में जिनका अस्तित्वे नहीं है एक अश्कली जी डर क्यों लग रहा है आपको अश्कली जी अब डरे डरे क्यों बोल रहे हैं डरे डरे क्यों बोल रहा है बता दीजे सोनिया गांदी जिन्दाबाद मैं तत्यों से अंजान नहीं रहना चाहता अरुन जी अभी नए ने सरकार में आये हैं उनको यह पूछना चाहता हूँ वह पार्टी के अद्धक्स भी रहे हैं उपादक्स भी हैं जी यह इनकी पार्टी में होता है कि अद्धक्स को उपादक्स भी बना दिया जाए और अदक्स रहे व्यक्ति को राज्य मंत्री बना दिया जाए यह इनकी पार्टी में होता है कि इस Isie एक चीड जीत करते हैं कि हम जनादेश लेकर जा रहें कि as 돼 in the city आपकी पार्टी में तो प्रदान मत्ति से ऊपर है अजिए अच्छा लगा कि करीजी मेरे शुक्चिन तक तो हैं कम सब्सक्राइब निश्चित रूप से पार्टी का पार्ट पार्टी के अंदर अध्यक सरवोच होता है जी और पार्टी का एक नेता हम पार्टी ते करती है कि कौन पुर्दानमंत्री बनेगा जी चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया हम ब राजनितिक हिस्सेदारी निभाना चाहती है और कमल साब से पूछेंगे कि क्या डेमोक्रसी में इस इलक्षन का माइन है तुरंत लौटते हैं ब्रेक के बाद आप हमारे साथ बने रहे हैं